क्रिप्टो मार्केट के अंदर फियर और ग्रीड इंडेक्स इस समय पे 64 के ऊपर आ चुका है। साथ ही साथ इन्फ्लेशन डाटा यूएस का यहाँ पे आने वाला है, जो अप्रैल मंथ के स्टार्टिंग में आता हुआ देखेगा लगभग ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को। तो वो किस तरीके से मार्केट को इम्पैक्ट कर सकता है, क्या एक्सपेक्टेशन है मार्केट सभी के लिए। सीएमई फ्यूचर गैप्स जो है वो यहाँ पे ट्वेंटी के के आसपास दिख रहा है, क्या बिटकॉइन इतना क्रैश कर सकता है, सब इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में समझेंगे। इंपॉर्टेंट वीडियो है तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही आप लोगों के जो फेवरेट ऑल्ट कॉइन है उनका एनालिसिस और उनकी ट्रेड जो बन रही है वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं हम बिटकॉइन के बारे में, जो कि एक्सपेक्टेशन के हिसाब से अभी एक रेंज के अंदर ही घूम रहा है। हम लोगों ने बात करी थी कि एफओएमसी मीटिंग के अंदर बेसिकली अगर 25 बीपीएस के हिसाब से इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो एक रेंज मूवमेंट हमें बिटकॉइन के अंदर देखने को मिलेगा एंड फिलहाल के टाइम में वही देखने को मिला है। अब आगे के लिए क्या एक्सपेक्टेड है उसको यहाँ पे हम समझते हैं, बट उससे पहले मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगा यहाँ पे Push Protocol के बारे में। इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपके साथ काफ़ी वीडियो के अंदर डिस्कस भी कर चुका हूँ। Push Protocol बेसिकली क्या है, ये एक web3 कम्युनिकेशन network है जो कि एनेबल करता है यहाँ पे क्रॉस चेन नोटिफिकेशन को। यानी कि अगर आप एक डिसेंट्रलाइज वॉलेट या फिर डिसेंट्रलाइज ऐप यूज कर रहे हो तो वहां पे आपको एक दिक्कत पड़ती थी कि आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलती थी। उस प्रॉब्लम को इन्होंने यहाँ पे सॉल्व करा है एंड जितनी भी डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस हैं ज़्यादातर जो उस टाइम पे वर्क कर रही हैं वहां पे इसका यूज केस हमें देखने को मिलता है। एंड जैसे जैसे यहाँ पे जो क्रिप्टो इंडस्ट्री है, जो ब्लॉकचेन इंडस्ट्री है स्पेशली, वो ग्रो करेगी, आने वाले टाइम में इसका यूज केस हमें और भी बढ़ता हुआ यहाँ पे दिखने वाला है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे अपना डिसेंट्रलाइज वॉलेट या डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन यूज करते हो तो वहां पे भी आप Push Protocol का यूज कर सकते हैं। रिसेंटली इन्होंने यहाँ पे ऑलरेडी लगभग 25 मिलियन से ज़्यादा नोटिफिकेशन सेंड करी है एंड लगभग लगभग टोटल पुश की जो इंटीग्रेशन हुई है वो 450 के ऊपर यहाँ पे हो चुकी है। बाकी इनके पार्टनर्स वगैरह का जो भी यहाँ पे लिंक है वो आपको नीचे देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ Push Protocol का अगर आप यहाँ पे ट्विटर हैंडल के ऊपर जाओगे तो आपको देखने को मिलेगा, लगातार अपडेट्स भी रेगुलर लेके आ रहे हैं। तो Push Protocol एक अच्छा प्रोजेक्ट है, आप इसके ऊपर यहाँ पे नजर रख सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो उस प्रोजेक्ट के अंदर। तो वापस आते हैं बिटकॉइन के ऊपर। हम लोग बात कर रहे थे कि आगे के लिए क्या एक्सपेक्टेशन है बिटकॉइन के प्राइस से और क्रिप्टो मार्केट से। तो आपको अगर कल वाली वीडियो याद हो, हम लोगों ने एक शॉर्ट ट्रेड ली थी बेसिकली टोन कॉइन के अंदर, साथ ही साथ बिटकॉइन के अंदर भी ये एक्सपेक्ट करा था कि एक शॉर्ट टर्म डंप हमें देखने को मिलेगा और रिजेक्शन यहाँ से देखने को मिलेगा, जो कि हमें देखने को मिल चुका है। एंड अभी प्राइस जो है वो एक सपोर्ट लेवल के पास आ चुका है। सपोर्ट एरिया कौन सा हमारे पास है, twenty six thousand six hundred dollar का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। अगर आप इस टाइम पे फोर आवर चार्ट को ध्यान से देखोगे आपको एक बहुत अमेजिंग चीज देखने को मिलेगी। यहाँ पे क्या हुआ था, प्राइस हल्के हल्के ऊपर गया था, उसके बाद प्राइस ने एक ही कैंडल के अंदर इतना डंप ले लिया था, यानी कि यहाँ पे बायर्स का प्रेशर इतना ज़्यादा नहीं था लेकिन सेलर्स का प्रेशर बहुत ज़्यादा था। आपको सोचो इतने ज़्यादा बायर मिलके प्राइस को यहाँ तक लेके गए, सिर्फ एक ही कैंडल ने एकदम से प्राइस को यहाँ पे गिरा दिया एक झटके के अंदर, यानी कि सेलिंग प्रेशर बहुत हाई था वहाँ पे। लेकिन जब दोबारा प्राइस यहाँ पे जाता है तो ये दो तीन कैंडल में यहाँ पे चले जाता है। Then उसके बाद अगर आप देखोगे तो जो क्रैश आया वो यहाँ पे एक कैंडल के अंदर नहीं आया, बहुत सारी कैंडल्स यहाँ पे लगी मार्केट को नीचे लाने में, जो कि कहीं ना कहीं दिखाता है कि जो सेलर्स का प्रेशर है वो यहाँ पे हल्के हल्के कम होता हुआ हमें दिख रहा है। That means कि बहुत हायर चांसेस हैं कि अगर यहाँ पे ये जो डंप कंटिन्यू यहाँ पे हो रहा है वो यहाँ तक इस लेवल तक होगा जो कि twenty six thousand six hundred dollar का है। Then उसके बाद यहाँ से सपोर्ट लेके एक बार और अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है, बहुत हाई प्रोबेबिलिटीज की है। फिलहाल अगर हम देखें शॉर्टर टाइम फ्रेम्स के अंदर तो यहाँ पे हम एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक रेंज मूवमेंट कि अभी हम इसी रेंज के अंदर घूमने वाले हैं, यहाँ से सपोर्ट लेकर प्राइस इधर जाएगा, फिर इसी रेंज के अंदर अभी हम घूमने वाले हैं। वेदर ये ऊपर ब्रेकआउट करे या नीचे ब्रेकआउट करे उससे पहले ट्रेड लेना है, रिस्की है। इसी रेंज के अंदर आप ट्रेड कर सकते हो, ज़्यादा यहाँ पे एक्सपेक्टेशन नहीं लेके चल सकते हो क्योंकि वॉल्यूम भी काफ़ी लो इस टाइम पे देखने को आपको मिल जाएंगी। अगर प्राइस ऊपर ब्रेकआउट करता है twenty eight thousand eight hundred dollar के एरिया के ऊपर फोर कैंडल क्लोजिंग देता है हमें, देन अगला टारगेट हमारा थर्टी फोर थाउजेंड डॉलर के एरिया तक रह सकता है। एंड अगर नीचे की साइड से अगर आप देखते हो प्राइस को, अगर प्राइस इस एरिया के नीचे twenty six thousand six hundred dollar के नीचे फोर कैंडल क्लोजिंग देता है, देन यहाँ पे अगर प्राइस डंप करता है तो लगभग लगभग नीचे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का जो एरिया है वहाँ तक प्राइस गिरता हुआ दिखेगा, twenty four thousand two hundred dollar तक प्राइस गिरता हुआ आसानी से दिख जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज हैं जो आप यहाँ पे मार्क कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप बिटकॉइन का डेली चार्ट देखोगे तो आप देख सकते हो डेली के अंदर ऑलरेडी यहाँ पे जो ऊपर एक्सरसाइज क्रॉसओवर हुआ था उसके बाद फिर हम ऑलरेडी यहाँ पे रिजेक्शन ले चुके हैं twenty eight thousand eight hundred dollar के एरिया से। तो हम यहाँ पे ज़्यादा कुछ इसको डिटेल में नहीं देखेंगे। बाकी बात करें यूएस की मार्केट की तो वो भी ये दिखा रही है कि शॉर्ट टर्म भले यहाँ पे एक पंप आए, बट उसके बाद ये डिपेंड करेगा कि यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन है क्या ऊपर ब्रेकआउट होती है या फिर एक तगड़ा रजिस्टेंस यहाँ से आता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा देखना हमारे लिए। क्योंकि अगर ब्रेकआउट करती है, अगर इस लेवल को बाई चांस ब्रेकआउट कर दिए यहाँ पे एस एम पी फाइव हंड्रेड ने, तो यहाँ से जो पंप आएगा वो काफी लंबा चलने वाला है। एक चीज यहाँ पे हमें और ध्यान रखनी है, क्योंकि इंटरेस्ट रेट 25 बीपीएस के हिसाब से यहाँ पे बढ़ाए गए थे, तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी भी ये भी रह सकती है कि प्राइस ब्रेकआउट तो करे लेकिन यहीं से रिजेक्शन लेके ये फेकआउट के अंदर कन्वर्ट हो जाए और प्राइस दोबारा से यहाँ पे गिरता हुआ दिख जाए। तो हमें ब्रेकआउट यही मानना है एस एम पी फाइव हंड्रेड का, जब प्राइस इसको ये वाला जो एरिया दिख रहा है चार हज़ार उनतीस डॉलर, उनतीस डॉलर का, इस एरिया को प्राइस ब्रेकआउट करेगा तो हम यहाँ पे एंटर करेंगे क्रिप्टो मार्केट के अंदर भी बाइंग साइड देख रहे हो तो। बाकी अगर किसी को यहाँ पे सीएमई गैप देखना नहीं आता तो आपको बता दूं, आपको BTC CME गैप सर्च करना है एंड देन यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू का चार्ट आपके सामने आएगा, आपको सिर्फ उसको ओपन करना है और सिंपल सा आपके सामने वाला चार्ट आएगा जो बिटकॉइन का सीएमई गैप का। यहाँ पे आप देख सकते हो जहां जहां आपका गैप दिख रहा है, तो यहाँ पे देखो ये गैप एरिया है जो कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर पे है, देन उसके बाद twenty one thousand five hundred dollar के एरिया पे ये बिटकॉइन का सीएमई गैप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हो तो एक अलग से वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट्स के अंदर लिख दीजिएगा। उसके अलावा इंपॉर्टेंट इवेंट जो है क्रिप्टो मार्केट के लिए इस समय पे, वो बेसिकली यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल रहने वाला है, जहाँ पे यहाँ पे डिसाइड होगा कि कितना बेसिकली यहाँ पे जो इन्फ्लेशन है वो यूएस के अंदर इस टाइम पे चल रहा है। अगर इन्फ्लेशन डाटा प्रीवियस मंथ से कम आता है, लगभग 5.8 से कम आता है, 5.7 से कम आता है, तो वो मार्केट के लिए अच्छा रहेगा। तब हो सकता है कि जो फेड है अगली मीटिंग के अंदर इंटरेस्ट रेट ना बढ़ाए या बढ़ाता है तो 25 बीपीएस के हिसाब से ही बढ़ाए। बट इन्फ्लेशन डाटा अगर एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा आ जाता है तो बहुत हाई चांसेस रहेंगे कि 50 बीपीएस या 25 बीपीएस भी अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो मार्केट के अंदर उस समय में क्रैश देखने को मिलेगा।
तो इस समय पे टोटली जो मार्केट डिपेंड है वो एक साइडवेज मूवमेंट के अंदर भी चलने वाली है। एंड जो यहाँ पे डाटा इन्फ्लेशन का निकल के आएगा ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को, उसके हिसाब से एक बड़ा मूव मार्केट के अंदर आएगा, जहां तक मैं एक्सपेक्ट इस टाइम पे कर रहा हूँ। बाकी ऑल्ट कॉइन्स के अंदर इस समय पे अगर हम कोई ट्रेड देखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं इथेरियम के बारे में। इथेरियम अगर सत्रह सौ डॉलर के आसपास आता है, सत्रह सौ पंद्रह डॉलर का ये एरिया जहाँ पे सपोर्ट लेवल है इथेरियम का, यहाँ पे आता है और स्टोकास्टिक आरएसआई नीचे से क्रॉसओवर देता है तो इथेरियम के अंदर एक बाय ट्रेड बन सकती है। मैटिक कॉइन का सेम अपडेट है, मैटिक कॉइन एक सपोर्ट लेवल पे है, अभी स्टोकास्टिक आरएसआई ने यहाँ पे सिग्नल नहीं दिया, अगर ये बाय का सिग्नल देता है तो यहाँ पे भी बाय ट्रेड बन सकती है। देन आता है बीएनबी, बीएनबी भी यहाँ पे एक सपोर्ट एरिया के पास है जो कि है टू सिक्सटीन डॉलर के आसपास का। यहाँ पे अगर ये क्रॉसओवर देता है स्टोकास्टिक आरएसआई अच्छा था तो यहाँ पे भी एक बाय ट्रेड बन सकता है। इवन अगर यहाँ पे एक ब्रेकआउट आता है ऊपर की ट्रेंड लाइन के ऊपर तो और भी ज़्यादा बेटर बाय बनेगा यहाँ पे। बट ये सब शॉर्ट टर्म बाय रहेंगे, लॉन्ग टर्म वाले बाय नहीं रहेंगे अभी के लिए। उसके अलावा बात करें हम मैजिक कॉइन के बारे में, तो मैजिक कॉइन को आप देख सकते हो एक काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे है। किसी ने क्वेश्चन पूछा था 1.4232 के आसपास का डॉलर का लेवल है ये। अगर यहाँ पे प्राइस कोई अच्छी ग्रीन कैंडल बना देता है तो यहाँ पे एक अच्छी बाय बन सकती है मैजिक कॉइन के अंदर। रीजन बहुत सिंपल है, लगातार ये क्रैश करा है, कोई वॉल्यूम नहीं आई है बायर की। यहाँ पे अगर बायर मिलते हैं इसको तो काफी अच्छा पंप यहाँ से हमें ये दे सकता है, एक अच्छा प्रॉफिट दिला सकता है। तो आपको नजर रखनी है इस चार्ट के ऊपर और ये लेवल के ऊपर कि यहाँ पे प्राइस कैसे रिएक्ट करने वाला है। जैसे ही आपको फोर आवर कैंडल मिलती है तो आप एक लॉन्ग ट्रेड या बाय ट्रेड इसके अंदर ले सकते हो मैजिक कॉइन के अंदर। अच्छे से नाम भी देख लो और अच्छे से प्राइस भी देख लो, चार्ट भी मैं अच्छे से आपको जूम आउट करके यहाँ पे दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। नेक्स्ट है कार्डोनो। कार्डोनो के अंदर भी सेम अपडेट है। कार्डोनो ने यहाँ से हमने शॉर्ट ट्रेड लिया था, अच्छा प्रॉफिट दिया है। अभी के लिए फिलहाल ट्रेड लेना इसके अंदर रिस्की है, लेकिन अगर आप एक ट्रेड देख रहे हो तो मेरे हिसाब से अगर ये लेवल टूटता है zero point three eight two one का, इसके ऊपर फॉरवर्ड कैंडल जब बनेगी तो कोई बाय ट्रेड बनेगा, अभी के लिए नहीं बनता। तो ये ओवरऑल अपडेट था एक मार्केट का, जहाँ पे ज़्यादा कुछ खास चीज़ें नहीं हो रही हैं। जो मेन चीज़ हमारी थी वो ये थी कि ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को यहाँ पे यूएस का इन्फ्लेशन कितना रहा है वो डाटा निकल के आने वाला है, कितनी महंगाई बढ़ी कितनी नहीं बढ़ी है, क्या डाउन गया इन्फ्लेशन, और वही यहाँ पे डिसाइड करेगा जो कि सीपीआई डाटा इसको हम बोलते हैं कि किस हिसाब से इंटरेस्ट रेट हाइक हमें देखने को मिलेगी आने वाले दिनों के अंदर, एंड वही मार्केट को डायरेक्टली इंपैक्ट करेगा यूएस की, and then US market direct impact करेगी हमारे बिटकॉइन के ऊपर। तो होपफुली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।